नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Swapnil sagar jain NIRAMAY HOMEOPATHY के अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम में से हर दूसरे तीसरे व्यक्ति को बालों के झड़ने की, बालों के दो मुंहेपन की, बालों में डैंड्रफ होने की, सफ़ेद बाल होने की बहुत सारी समस्याएं होती हैं। अब इन समस्याओं के लिए हम मार्केट में जितने भी प्रकार के प्रोडक्ट्स अवेलेबल होते हैं, चाहे वो माइनॉक्सिडिल हो एलोपैथी का, चाहे वो आयुर्वेद का कोई भृंगराज का तेल हो, चाहे वो होम्योपैथी का आर्निका का कोई प्रोडक्ट हो, हम सब चीज़ों का यूज़ करते हैं। लेकिन हमें बहुत कम लोग ऐसे मिलते हैं जिनको उन चीज़ों से रिजल्ट मिलते हैं और बहुत ज़्यादा लोग ऐसे होते हैं जिनको उन चीज़ों से कोई रिजल्ट नहीं मिलते हैं। उसी तरह का एक प्रोडक्ट होम्योपैथी में यूज़ किया जाता है जिसे jaborandi कहा जाता है। अब jaborandi के बारे में लोगों के मन में बहुत सारी भ्रांतियां होती हैं, बहुत सारे लोग मुझसे तरह-तरह के क्वेश्चन jaborandi से रिलेटेड पूछते रहते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं उन सारी शंकाओं का समाधान आपके बीच करूंगा कि jaborandi आखिर है क्या, हमें उसका यूज़ कब करना चाहिए और jaborandi को किन लोगों को यूज़ नहीं करना चाहिए और किस कंडीशन में यूज़ नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि नो डाउट, इसमें कोई शंका नहीं है कि jaborandi का जो उपयोग है वो बालों से रिलेटेड सभी बीमारियों में किया जाता है, चाहे वो बालों का झड़ना हो, चाहे वो बालों का दो मुंहापन हो, चाहे वो बालों में डैंड्रफ की समस्या हो और या फिर सफेद बालों की समस्या हो, सभी बीमारियों में jaborandi का यूज किया जाता है। लेकिन अकेले इन्हीं बीमारियों में jaborandi का यूज नहीं किया जाता। jaborandi और भी बहुत सी बीमारियों में काम आने वाली बहुत अच्छी मेडिसिन है। खास तौर से ये एक डायाफोरेटिक है। डायाफोरेटिक का मतलब होता है वो चीज या वो दवाई जो कि हमारे शरीर से पसीने के आने की जो मात्रा होती है उसको बढ़ा देता है। स्वेटिंग या पर्सपायरेशन जिसे कहा जाता है, उस प्रोसेस को बढ़ा देने वाले पदार्थ को डायाफोरेटिक कहा जाता है। तो jaborandi भी एक बहुत अच्छा डायाफोरेटिक होता है। jaborandi का जो उपयोग है वो ज्यादातर सामान्य रूप से बालों से रिलेटेड समस्याओं में किया जाता है, लेकिन बहुत सारी बीमारियां जैसे कि ड्रॉप्सी हुआ, कैटेरा हुआ, बहुत सारी बीमारियों में jaborandi का उपयोग जो है बहुत सफलता के साथ होम्योपैथी में किया जाता है। अब मैं आपको बताता हूं jaborandi के मदर टिंचर से रिलेटेड सबसे बड़ी भ्रांति को। बहुत सारे लोग जिनको बालों से रिलेटेड जो भी समस्याएं होती हैं उनके लिए जब वो किसी होम्योपैथिक डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो उनको मदर टिंचर यूज करने के लिए दे देते हैं। अब दोस्तों, जो मदर टिंचर होता है jaborandi का, वो होता तो अच्छा है, नो डाउट, इसमें कोई शंका नहीं है, बहुत अच्छा मदर टिंचर है और बहुत काम का मदर टिंचर है, लेकिन अगर आप उसको सीधे सिर पे लगा लोगे तो वो यूजलेस है, वो किसी काम का नहीं है। और उसके पीछे रीजन ये है कि जो jaborandi का मदर टिंचर है वो वोलाटाइल नेचर का होता है, यानी कि सीधे भाप बन के उड़ जाता है। तो जैसे ही आपने उसको स्काल्प पे लगाया, दो से तीन मिनट में वो सीधा भाप बन के उड़ जाएगा। तो वो लगाने का जो मतलब था वो तो आपको मिलेगा ही नहीं, ना वो आपके किसी काम का है, ना तो आपके बालों का झड़ना रुकने वाला है, ना डैंड्रफ कम होने वाला है, ना दो मुंहे बाल कम होने वाले हैं।
तो इसलिए सबसे अच्छा तरीका है कि jaborandi को ऑयल के रूप में यूज किया जाए। अब दूसरा सवाल जो सबसे ज्यादा पूछा जाता है कि डॉक्टर साहब jaborandi ऑयल हम इतने सालों से यूज कर रहे हैं लेकिन हमें उसका रिजल्ट क्यों नहीं मिल रहा है। उसके पीछे रीजन है कि उस ऑयल को बनाने की जो तरीके होते हैं उस दौरान उनका फिल्टरेशन इतनी बार किया जाता है कि जो पिलोकार्पिन या पिलोकार्पस जिसे कहा जाता है उसका यूज जो होना था बाल्डनेस के लिए या बालों से रिलेटेड समस्याओं के लिए, उसका जो केमिकल नेचर है वो पूरी तरह से चेंज हो जाता है। अब तो हम क्या कर सकते हैं कि jaborandi का जो मदर टिंचर है उस मदर टिंचर को घर में जो भी तेल आपके पास अवेलेबल हो, जैसे नारियल का तेल हो सकता है या बादाम का तेल हो सकता है, जो भी आप लोग सिर में लगाते हैं, उस तेल में उसको बेस बना लीजिए और मदर टिंचर को उसमें मिक्स कर लीजिए। और उस तेल को जब आप अपने स्काल्प पे लगाएंगे तो ना केवल आपके बालों को नारियल का न्यूट्रिशन मिलेगा, नारियल का पोषण मिलेगा, बल्कि jaborandi का भी पोषण आपके बालों को पूरा मिलेगा। क्योंकि जो मदर टिंचर है जब वो ऑयल में मिक्स हो जाएगा तो उसकी जितनी भी केमिकल प्रॉपर्टीज हैं वो सारी आपके बाल को हेल्प करेंगी हर चीज से लड़ने में। अब जो तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों जो सबसे ज्यादा पूछा जाता है वो ये है कि jaborandi को क्या हम आर्निका के मदर टिंचर के साथ मिक्स करके लगा सकते हैं। तो मैं हमेशा सबको मना कर देता हूं कि jaborandi के मदर टिंचर को आर्निका के मदर टिंचर के साथ मिक्स मत कीजिए। उसके पीछे रीजन ये रहता है कि jaborandi का जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है यानी कि पिलोकार्पिन या पिलोकार्पस जिसे कहा जाता है, वो आर्निका के केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स जो कि होते हैं फैटी एसिड्स और लैक्टॉन्स, सबसे ज्यादा जो है वो लैक्टॉन्स पाए जाते हैं आर्निका में। तो आर्निका के अंदर पाए जाने वाले लैक्टॉन्स और jaborandi के अंदर पाए जाने वाला पिलोकार्पिन एक दूसरे का एंटागोनिस्ट होता है, एक दूसरे को केमिकली इनर्ट कर देता है। तो अब जब आपने jaborandi को आर्निका के साथ मिक्स कर लिया, किसी डॉक्टर ने अगर आपको सलाह दे भी दी या आपने अपने ही हिसाब से उसको मिक्स कर भी लिया, तो वो किसी काम का नहीं रहा। ना तो jaborandi काम करने वाला है और ना ही आर्निका काम करने वाला है। तो मैं आपको यहां पे ये सलाह दूंगा कि jaborandi को आर्निका के मदर टिंचर के साथ मिक्स मत कीजिए। अब चौथा सवाल है कि jaborandi को किन लोगों को यूज नहीं करना चाहिए। दोस्तों वीडियो की शुरुआत में मैंने आपको बताया था कि jaborandi जो है वो एक डायाफोरेटिक, यानी कि jaborandi जो है वो पसीने की मात्रा को बढ़ा देता है। अब जिन लोगों को ऑलरेडी सिर से पसीना बहुत ज़्यादा आने की परेशानी होती है, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो खाना खा रहे होते हैं और उनको सिर से पसीना जो है वो टपक रहा होता है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो पैदल भी चलते हैं तो पूरा शरीर उनका फिर भी ठीक रहता है, लेकिन सिर से, बालों से बहुत ज़्यादा पसीना आता है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनका जो, अ, स्काल्प होता है वो वेट होता है, थोड़ा सा गीला होता है, उसमें नमी बहुत ज़्यादा होती है, जिसके कारण उनको डैंड्रफ हो जाता है। तो ऐसे लोगों को jaborandi का उपयोग कभी भी नहीं करना चाहिए, भले ही आप उसको घर के ही तेल में मिला के क्यों ना यूज़ कर रहे हो, क्योंकि जब आप jaborandi का यूज़ करेंगे तेल में मिला के तो बालों में नमी की मात्रा तो बढ़ ही जाएगी, उसके साथ में jaborandi चूंकि डायाफोरेटिक है, पसीने की मात्रा को बढ़ा देगा, तो आपकी जो डेंड्रफ की समस्या है वो भी बढ़ जाएगी, आपको खुजली चलने लगेगी, आपके बाल जो कि पहले कम झड़ रहे थे फिर ज्यादा झड़ने लगेंगे, नमी के कारण अपनी जड़ों को छोड़ने लगेंगे। इसलिए jaborandi का जो उपयोग है वो उन लोगों को नहीं करना चाहिए जिनके सिर में बहुत ज्यादा चिपकने वाला पसीना आता है, बहुत ज्यादा चिपकने वाला डेंड्रफ होता है। उन लोगों को कभी भी jaborandi के मदर टिंचर का और ना ही तेल का इस्तेमाल दोनों का नहीं करना चाहिए। इसके साथ में जो सबसे एंड में और सबसे जरूरी बात जो होती है वो ये है कि jaborandi के मदर टिंचर को जिन लोगों को फैटी लिवर की या फैटी हार्ट की शिकायत होती है, यानी कि दिल से संबंधित कोई समस्या है, उन लोगों को भी चूंकि, अ, jaborandi का जो मदर टिंचर होता है वो ड्रॉप्सी से रिलेटेड केसेस में यूज किया जाता है, किडनी की समस्याओं में, हार्ट की समस्याओं में उसका यूज किया जाता है। तो जिन लोगों को इस तरह की कोई समस्या हो रही है उन लोगों को भी खास तौर से मदर टिंचर का तो बिल्कुल ही नहीं करना चाहिए। तेल तो फिर भी चूंकि लोकल एप्लीकेशन है, ऊपर से लगा लिया कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इंटरनली कभी भी उसको यूज नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों jaborandi का यूज हम कर सकते हैं, बालों से झड़ने की समस्या को रोकता है, बालों में डेंड्रफ की समस्या को रोकता है, लेकिन डेंड्रफ सूखा वाला हो, बालों में जो दो मुहापन होता है उसको ये खत्म करता है। लेकिन जो वीडियो में अभी आपको मैंने सावधानियां बरतने को कहा है उनका इस्तेमाल यदि किया जाए तो फिर jaborandi हमारे लिए लाभदायक है, अन्यथा उससे बहुत सारी हानियां हो सकती हैं। आज के इस वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही। आगे के वीडियोस में मैं आपसे बात करूंगा कुछ नई बीमारियों के बारे में और उनकी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में।